आज ही Doubtnut App डाउनलोड करें। Doubtnut पर होगा अब आपके सभी Maths, Chemistry, Physics और Biology डाउट्स का सफाया। बस अपने क्वेश्चन की फोटो खींचो, उसे क्रॉप करो और तुरंत Video Solution पाओ। Download now.
Question में हमसे उस मेम्ब्रेन के बारे में पूछा है जो कि ओवरी को पोजीशन में, मतलब जिस पोजीशन में रहनी चाहिए उसी पोजीशन में होल्ड करके रखती है, उस मेम्ब्रेन के बारे में कि वो कौन सी मेम्ब्रेन है जो ओवरी को होल्ड करके रखती है पोजीशन में, ठीक है। तो बात यहाँ पे हम शुरू करेंगे ओवरीज से। तो ओवरीज क्या होती हैं? फीमेल गोनैड्स होती हैं ये बेसिकली, ठीक है। और ये कहाँ पर होती हैं? जो हमारे पेल्विस की जो लेटरल वॉल्स होती हैं, लेटरल वॉल्स किसकी? पेल्विस की, वहाँ पर ये लोकेट करती हैं। और अगर मैं इनके साइज़ की बात करूँ तो ये साइज़ में 2.5 टू 3.5 सेंटीमीटर होती हैं लॉन्ग, एंड वहीं पे अगर मैं बात करूँ इनकी विड्थ की तो 2 सेंटीमीटर इनकी विड्थ होती है। अब इनकी थिकनेस की मैं बात करूँ तो ये 1 सेंटीमीटर थिक होती हैं। ओवरीज का हमें पूरा का पूरा क्या पता चल गया, साइज पता चल गया कि लॉन्ग कितनी है, थिक कितनी है एंड विड्थ इनकी कितनी होती है। आगे बढ़ते हैं। अब क्या होता है कि एक जो है वो अटैच होती है कहाँ पे, जो यूट्रस का अपर पार्ट होता है, अपर पार्ट ऑफ यूट्रस, उससे हमारी ईच जो है ओवरी वो अटैच होती है। और ये किसके थ्रू अटैच है यहाँ पे, जो अटैचमेंट है वो किसकी है यहाँ पे, मैं लिख सकती हूँ बाय ओवेरियन लिगामेंट, ठीक है। और जो हमारा बैक है किस चीज़ की, लिगामेंट, जो ब्रॉड लिगामेंट की बैक है, वहाँ पर ये बड़े ही मोटे बैंड, टिश्यू का एक बड़ा मोटा सा बैंड होता है, उसके थ्रू अटैच होती हैं। और जब मैं बात करती हूँ इस बैंड के नाम की, मतलब कि पीछे की तरफ से एक इससे अटैच है, टिश्यू का एक बहुत ही ब्रॉड बैंड होता है, उसके थ्रू ये अटैच होती हैं एट बैक साइड, ठीक है। एट बैक लिख सकते हैं यहाँ पे एक्सक्लूसिवली। और इस बैंड को हम क्या बोलते हैं, मीजोवेरियम। मीजोवेरियम यही वो मेम्ब्रेन है जिसके थ्रू जो हमारी ओवरी है वो पोजीशन में होल्ड रहती है। आगे बढ़ते हैं। अब क्या होता है कि जो ब्लड वेसल्स हैं और जो नर्व्स होती हैं वो ओवरी के अंदर पास करती है, ओवरी तक पास करती है मीजोवेरियम के थ्रू। और जो ब्रॉड लिगामेंट है जो बनता है पेरिटोनियम के डबल फोल्ड से, ठीक है, मतलब कि बेसिकली ये बनी कैसे है, जो हमारा पेरिटोनियम है इसके दो बार फोल्ड हुए, डबल फोल्ड हुए, उससे जाकर ये बनी है, ठीक है। और यूट्रस के दोनों साइड, मतलब दोनों साइड यूट्रस के ये प्रेजेंट होती हैं और ये यूट्रिन ट्यूब के में से ये नीचे की तरफ हैंग करती हैं, ठीक है। और जो इनके लेटरल एंड्स होते हैं वहाँ पर ये अटैच होती हैं पेल्विस की साइड से, ठीक है। तो ये मेन मेम्ब्रेन वाली चीज़ थी तो वो हमारी है मीजोवेरियम। तो वहीं पे अगर हम देखें मीजोर्कियम, पेराइटल पेरिटोनियम, मीजोसल्फिक्स, तो ये तीनों गलत है। हमारा सही आंसर होगा ऑप्शन सेकंड मीजोवेरियम।
Class 6 से 12 से लेके NEET, IIT, JEE mains और एडवांस के लेवल तक 10 मिलियन से ज़्यादा स्टूडेंट्स का भरोसा। आज ही डाउनलोड करें Doubtnut App या WhatsApp कीजिए अपने डाउट्स 8400400400 पर।